नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों बात करने वाले हैं बाजार के अंदर आपने कल के दिन देखा बड़ा एक्शन आपको बाजार के अंदर देखने को मिला। अगर मैं निफ्टी की बात करूं तो जिस तरीके से ऊपर के लेवल से हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, तो थोड़ा सा आ, हमने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि क्यूज़ जो है वो नेगेटिव दिखाई दे रहे हैं, बाजार के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल सकती है। तो अगर कल की देखें तो लगभग उन्नीस स्टॉक्स के अंदर ही केवल हम लोगों को तेज़ी देखने को मिली, बाकी जो स्टॉक्स है लगभग थर्टी वन, मैं बात कर रहा हूँ निफ्टी फिफ्टी की, तो उनके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। तो क्यूज़ अब तक हमने देखे नेगेटिव देखने को मिले कल के, तो आज क्या होने वाला है, आज किस तरीके का एक्शन बाजार के अंदर देखने को मिलेगा, क्या आज भी निफ्टी हम लोगों को गिरता हुआ नजर आएगा, टोटल मार्केट के अंदर हम लोगों को सेलिंग प्रेशर हाई होता दिखाई देगा, या वापस से इसके अंदर हम लोगों को एक तेजी का मोमेंटम भी दिखाई दे सकता है। चलिए दोस्तों इंडेक्स के लिहाज से समझने की कोशिश करते हैं। आपने देखा कि कल के क्यूज़ नेगेटिव थे, तो आज के क्यूज़ किस तरीके के होने वाले हैं। जैसे कि आपने देखा कि खाली इंडिया के अंदर गिरावट नहीं देखने को मिली, टोटल वर्ल्ड के अंदर आपको गिरावट देखने को मिली। काफ़ी सारे इंडेक्स हैं जिनके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। अगर मैं कल रात की बात करता हूँ तो डाउ जोन्स के अंदर हम लोगों को कुछ अच्छे लेवल्स देखने को मिले हैं और ये पॉजिटिव बंद होता हुआ दिखाई दिया है। लगभग नब्बे पॉइंट की रिकवरी हमें डाउ जोन्स में देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर देखें तो बाकी के जितने भी सारे कंट्रीज़ हैं उनके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। टोटल मार्केट के अंदर टोटल वर्ल्ड जो है गिरावट वाला रहा है। तो कल के क्यूज़ जो थे वो नेगेटिव थे, तो आज के क्यूज़ जो है किस तरीके के होने वाले हैं, फ्यूचर्स के अंदर हम लोगों को किस तरीके का ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है, ये चीज़ थोड़ी सी ऑब्जर्व करने वाली होगी। तो सबसे पहले बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी की, तो निफ्टी फिफ्टी ग्रीन में दिखाई दे रहा है, पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं। निफ्टी फिफ्टी आज आपको ऊपर जो है ओपन होता हुआ नजर आ सकता है। इसी तरीके से अगर बात करते हैं एस एंड पी फाइव हंड्रेड की, तो उसके अंदर भी हम लोगों को तेज़ी देखने को मिल रही है। और अगर बात करें और भी कंट्रियों की, तो कहने का मतलब ये है कि टोटल मार्केट के अंदर इस समय हम लोगों को जो है मोस्टली जो है हरियाली ही दिखाई दे रही है, तो पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं आज के हिसाब से अगर देखने की कोशिश करें तो। इसी तरीके से अगर करेंसी की सिचुएशंस देखें तो करेंसी के अंदर हम लोगों को किस तरीके की सिचुएशन दिखाई दे रही है, तो लगभग यूएसडी की बात करते हैं तो आपको रेड में दिखाई दे रहा है, यूरो की बात करते हैं तो ग्रीन है, जीपी आईएनआर इसके अंदर भी हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है, यूरो यूएसडी के अंदर जो है हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि जितने भी करेंसी है मोस्टली उनके अंदर हम लोगों को तेज़ी का माहौल इस समय जो है बनता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से अब देखते हैं कि कमोडिटीज़ के अंदर जो है हम लोगों को किस तरीके का एक्शन दिखाई दे रहा है। तो कमोडिटीज़ के अंदर जो है सोने की बात करें तो सोने के अंदर हम लोगों को उछाल देखने को मिल रहा है। चांदी की बात करते हैं तो इसके अंदर भी हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें तांबे की, तो इसके अंदर भी हम लोगों को मजबूती ही देखने को मिल रही है। तो कहने का मतलब ये है कि मोस्टली जो हमारी कमोडिटीज़ हैं उनके अंदर इस समय जो है हरियाली का माहौल छाया हुआ है। चलिए दोस्तों बात करते हैं फैक्ट के बारे में। देखिए तेज़ी और गिरावट आपको बाजार के अंदर देखने को मिलती रहेगी, तो इससे तो फिलहाल में घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है। बट जो क्यूज़ हैं हम लोगों को उनको ज़रूर फॉलो करना चाहिए और देख लेना चाहिए कि माल किस तरीके का उठाया जा रहा है एफ I S की तरफ से और किस किस सेक्टर के अंदर हम लोगों को आज तेज़ी देखने को मिल रही है, या फिर ऐसा हो सकता है कि दो तीन दिनों तक कोई सेक्टर हम लोगों को गिरता हुआ नजर आया तो हो सकता है कि उसके अंदर कुछ तेज़ी के लेवल देखने को मिले। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि किसी भी सेक्टर के अंदर सारे शेयर्स बढ़ रहे हों, तो आपको थोड़ा सा ये सारी चीज़ें भी ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। तो कल लगभग सात सौ छियासी शेयर्स के अंदर हम लोगों को तेज़ी देखने को मिली और आठ सौ उनचास शेयर्स ऐसे रहे जिनके अंदर हम लोगों को गिरावट का माहौल दिखाई दिया।
अब निफ्टी मिड कैप तेज़ रहा और सैंतालीस पॉइंट की तेज़ी देखने को मिली। इसी तरीके से निफ्टी स्मॉल कैप हंड्रेड के अंदर भी हम लोगों को तेज़ी देखने को मिल रही है, बट ओवरऑल मोमेंटम आपको नेगेटिव देखने को मिला। और अगर बात करें यूएसडी की तो इसके अंदर हम लोगों को पॉजिटिवनेस देखने को मिली। इसी तरीके से आप देखते हैं कि सेक्टर वाइज क्या गेम जो है खेला गया है। तो देखिए निफ्टी पीएसयू बैंक के अंदर रैली बनी हुई है, आज से नहीं काफ़ी दिन हो गए लगातार जो है अच्छा खासा मोमेंटम इसके अंदर बना हुआ है। बीच बीच में गिरावट भी देखने को मिलती है, ऐसा नहीं है कि ओवरऑल आपको ग्रीन ही दिखाई दे रहा है। तो निफ्टी पीएसयू बैंक जो है कल तेज़ रहा, लगभग पाँच दशमलव आठ दो परसेंट के आसपास आपको रैली बनती हुई नजर आई है। अगर देखें तो निफ्टी पीएसयू बैंक के अंदर कौन कौन से शेयर्स के अंदर हम लोगों को रैली बनती हुई नजर आई है, तो बैंक ऑफ बड़ौदा, देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर हम लोगों को लगभग पाँच दशमलव छः पाँच परसेंट के आसपास रैली बनती हुई नजर आई। Bank of India, Canara bank, सारा सारे सरकारी जितने भी बैंक हैं सबके अंदर हम लोगों को अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला है। स्टेट बैंक भी आपको अच्छा खासा जो है ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया है। तो कहने का मतलब ये है कि निफ्टी पीएसयू बैंक ठीक ठाक रहा। इसी तरीके से अगर बात करें Nifty mid cap, Nifty mid cap के अंदर किस तरीके की सिचुएशन देखने को मिल रही है, तो देखिए ये भी पॉजिटिव आपको दिखाई दे रहा है। तो डीबी कॉर्प के अंदर तेज़ी देखने को मिली, DishTV देखिए ये भी तेज़ रहा और काफ़ी सारे शेयर्स ऐसे हैं जिसके अंदर हम लोगों को मजबूती देखने को मिली है। झील के अंदर भी कल के दिन तेज़ी ही रही है। तो अब अगर देखें तो निफ्टी एनर्जी के अंदर हम लोगों को अच्छे खासे मूव देखने को मिले हैं। निफ्टी ऑटो भी ठीक ठाक रहा। अब जो गिरने वाले जो सेक्टर है, निफ्टी बैंक के अंदर गिरावट देखने को मिली, निफ्टी एफएमसीजी गिरता हुआ नजर आया, निफ्टी रियलिटी के अंदर गिरावट देखने को मिली है। इसी तरीके से Nifty financial services, Nifty IT और निफ्टी फार्मा के अंदर सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। तो दोस्तों जैसे कि अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि कोई ज़रूरी नहीं है कि दो तीन दिनों तक आपको कोई सेक्टर गिरता हुआ दिखाई दे रहा है तो उसके अंदर हम लोगों को हो सकता है कि अच्छे खासे लेवल देखने को मिले। तो ये सारी चीज़ें आपको नोट करके रख लेनी चाहिए कि आज कौन सा सेक्टर गिरता हुआ नजर आया है, आज किस सेक्टर के अंदर हम लोगों को तेज़ी देखने को मिली है। तो दोस्तों फटाफट देख लेते हैं कि कैश की स्थिति किस तरीके से दिखाई दे रही है, खरीदारी कितनी भारी हो रही है और बिकवाली कितनी भारी हो रही है। अगर बात करें एफ I S की तो एफ I S की तरफ से कल भी खरीदारी देखने को मिली है, लगभग एक हज़ार आठ करोड़ रुपए के आसपास माल उठाया गया है। इसी तरीके से अगर परसों की बात करते हैं तो ग्यारह सौ चवालीस करोड़ के आसपास खरीदारी देखने को मिल रही है। सिर्फ एक दिन आपको बिकवाली देखने को मिली थी बारह फरवरी की। बाकी जो है ओवरऑल अगर आप मोमेंटम देखेंगे एफ I S की तरफ से सिचुएशंस हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रही है। इसी तरीके से दोस्तों देखें डी I S की तरफ से किस तरीके की सिचुएशन देखने को मिल रही है, तो डी I S की तरफ से कल जो है लगभग बारह सौ तिरासी करोड़ रुपए के आसपास बिकवाली हम लोगों को देखने को मिल रही है। इससे पहले देखें तो पंद्रह सौ करोड़ से ऊपर का डेटा आपको दिखाई दे रहा होगा। तो लगातार जो है डी I S की तरफ से हम लोगों को बिकवाली देखने को मिल रही है और एफ I S की तरफ से लगातार खरीदारी का मोमेंटम जारी है। दोस्तों बात करते हैं किन किन स्टॉक्स के अंदर आज आपको बड़ा मूवमेंट, बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले कंपनी होने वाली है टाटा मोटर्स। Tata Motors के अंदर एक न्यूज़ निकल के आई है, इनकी एक कंपनी है जगुआर लैंड रोवर, इसने जो है लगभग अगर ग्लोबली बात करें तो 2000 जॉब कट की हैं एम्प्लॉयज़ की। तो एक बड़ा एक्शन जो है आपको Tata Motors के अंदर आज के दिन देखने को मिल सकता है। जब इतनी बड़ी खबर आती है तो कुछ ना कुछ तो आपको हलचल देखने को मिलेगी ही।
तो दोस्तों अब अगली कंपनी के बारे में बात करते हैं। DISHTV का नाम आपने सुना ही है। ग्यारह रुपये अस्सी पैसे के आसपास स्टॉक चल रहा है। कल भी आपको स्टॉक्स के अंदर तेजी देखने को मिली थी। एक बड़ी खबर निकल के आई है और हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर आपको और भी अच्छा खासा मोमेंटम इस कंपनी के अंदर देखने को मिले, क्योंकि डिलीवरी सिचुएशन देखिए लगभग सैंतीस परसेंट से ज़्यादा की उठाई गई है कल के दिन। तो वो बड़ी खबर क्या है कि फिलहाल में कंपनी प्लान कर रही है फंड रेज के बारे में। तो लगभग ये फंड रेज कितना हो सकता है, दस बिलियन रुपीज़। ये चीज़ आप थोड़ा सा नोट करके चल सकते हैं, दस बिलियन रुपीज़ के आसपास ये फंड रेज हो सकता है। तो ये बड़ी खबर आई है, एक बड़ा एक्शन आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में। तो अगली कंपनी का नाम है वेदांता लिमिटेड। काफ़ी एक्शन वाला ये स्टॉक्स रहा है, जिस तरीके से लगातार चाल हमने इसके अंदर देखी है। तो फिलहाल में क्या है कि अगर कल की बात करते हैं तो 24 से 24% से ज़्यादा की डिलीवरी इसके अंदर उठती हुई नजर आ रही है। मूवमेंट के हिसाब से देखा जाए तो अभी तक ठीक ठाक चल रहा है। लगभग ऊपर की बात करते हैं तो कल भी आपको तेज़ी देखने को मिली है। तो एक बड़ी खबर निकल के आई है कि रेटिंग एजेंसी है और उसने फिलहाल में क्या है कि आउटलुक इसका नेगेटिव कर दिया है। तो हो सकता है कि इसके अंदर भी हम लोगों को कुछ ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न देखने को मिले। तो ये चीज़ थोड़ी सी आपको ऑब्जर्व कर कर चलनी चाहिए। पता चले आप इसके अंदर इस लेवल पर खरीदारी कर रहे हो, स्टॉक्स के अंदर लगातार हम लोगों को गिरावट होती हुई चली गई। दोस्तों अगली जो बड़ी खबर निकल के आ रही है वो आ रही है हमारी गेल इंडिया लिमिटेड से, जो एक सौ पैंतीस रुपये के आसपास ये स्टॉक चल रहा है। फिलहाल में अगर आप कल की डिलीवरी सिचुएशन देखेंगे तो लगभग उनतीस परसेंट के आसपास इसके अंदर आपको डिलीवरी दिखाई दे रही है। अब बड़ी खबर क्या आ रही है, कंपनी कर रही है बायबैक, यानी कि जो बायबैक की इन्होंने डेट दी है वो स्टार्ट होने वाला है लगभग 25 फरवरी को। तो 25 फरवरी को बायबैक स्टार्ट होगा और वो क्लोज होगा 10 मार्च को। तो इस टाइम पीरियड के दौरान जो है हम लोगों को ये जो है बड़ी मूवमेंट जो है स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगी। तो आज आपको जो है इस स्टॉक्स के अंदर भी बड़ी बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है, क्योंकि अभी अचानक से ये खबर निकल के आई तो कुछ ना कुछ मूवमेंट आपको न्यूज़ बेस्ड जो है कि कंपनियों के अंदर देखने को मिल ही जाता है। तो इसी तरीके से आज इस स्टॉक्स को भी आप अपने रडार पर रखकर चल सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो इंडिया मार्ट। देखिए आपको लगातार स्टॉक्स के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। कल एक बड़ी खबर निकल के आई है फंड रेज से रिलेटेड, क्यूआईपी के जरिए जो है फंड रेज कर रहे हैं। तो आज आपको इस स्टॉक्स के अंदर बड़ा एक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक्स के अंदर जिस तरीके से हम लोगों को लेवल देखने को मिल रहे हैं वो लगभग पाँच दिन से लगा, लगातार जो है हम लोगों को गिरावट के लेवल देखने को मिले हैं। तो हो सकता है कि इसके अंदर हम लोगों को कुछ ऊपर की तरफ मूवमेंट जो है दिखाई देने लगे। तो इस चीज़ को आप जो है वॉच आउट करके चल सकते हैं। इसके अंदर हम लोगों को एक बड़ा एक्शन जो है देखने को मिलने वाला है। दोस्तों मार्केट में भरपूर एक्शन आपको आज के दिन देखने को मिलेगा और वैसे भी आप जानते ही हैं कि अभी दो तीन दिनों का खेल बाकी है, तो कहने का मतलब है कि अच्छी खासी चाल आपको बाजार के अंदर देखने को मिलेगी। जो दोस्त नए हैं और डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.